हाई गाइज असाम लिकूम आज हम करें हैं एक्सरसाइज 2.1 टेन्थ क्लास के कोईशियन नमबर 2 का थर्ड वाला पार्ट जिसमें उन्होंने हमें दिया है 16 x square minus 24 x plus 9 is equal to 0 जिसे के हमने लास वाले कोईशियन में कैसा सेम एडिटेस हम वैसे ही करेंगे पैदे हम लोग कर लेंगे compare कर लेंगे simple quadratic equation से इसको ax square plus bx plus c is equal to 0 ठीक होगे हम here here is equal to 16 p is equal to minus 24 and c is equal to 9 discriminant मारूम करेंगे इसका discriminant is equal to b square minus 4 minus 4 x 16 x 9 ठीक होगे थांब को solve कर लेंगे minus 24 का square लेंगे तो आएका 576 minus 4 x 16 x 9 576 इस इकल टू जीरो आपको पता है कि जब हमारे discriminant उन्स होता हो जीरो आ जाता है तो जोंसे roots होते हैं उसके वह रैस्टल हो जाते हैं मिन्स के real and equal हो जाते हैं खीक है अब हम दिखेंगे as the discriminate is equal to zero झाल झाल जाल हमने लिख लिए as the discriminant is 0 therefore the roots are rational means Paulo होते हять इसको रहेंगे वेरी सिकेश्वन हैं में कुष्वन मेंमिशम करते हैं कि आपने वेरिफिकेश्वन सोल्व करना है चल्याए आप हम लिखेंगे आवे वेली जुर आदिर वेलैंट अ कि एक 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 है। वेरिफिकेशन बाइ सॉल्विंग एक्वेशन आप हम क्लिकें के 16 x square minus 24 x plus 9 is equal to 0 but the radical 4x minus 3ka whole square is equal to 0 therefore 4x minus 3 is equal to 0 here 4x is equal to 3 4x is equal to 3 and x is equal to 3 over 4 so the roots are rational means that get real and equal to equal and x is equal to 3 over 4 so the roots are rational rational and equal and x is equal to 3 over 4 here again my answer खीको कि अर्शेकं अब आप ये कुशें करें और बाइबाय प्रचिस करें अगर आप पर 5 पी से कोई मसला हो में पोक्स में लिखकर में जब बताएं और थैंक यू फर वाचिंग बाइबाई अलाहाफेज